इतिश्री भगवत गीता अधाय आठ भगवत प्राप्ति अर्जुन ने कहा हे भगवन हे पुर्शोतम ग्रम क्या है आत्मा क्या है सकाम कर्म क्या है यह बहुत जगत क्या है तथा देवता क्या है खुर्पा करके यह सब मुझे बताईए यह मदुसूदन यग्डी का स्वामी कौन है और वह शरीर में कैसे रहता है और म्रट्टु के समय भक्ति में लग रहने वाले आपको कैसे जान पाते हैं भगवान ने कहा अविनाशी और दिव्य जीव प्रम कहलाता है और उसका नित्य सुभाव अध्यात्म या आत्मा कहलाता है जीवों के बहुतिक शरीर से संबंदित गतिविधी कर्म या सकाम कर्म कहलाती है हे देहदारियों में स्रेष्ट निरंतर परिवर्तन शील या बहुतिक प्रक्रति अधिभूत या बहुतिक अभिव्यक्ति कहलाती है भगवान का विराठ रूप जिसमें सूर्य तथा चंद्र जैसे समस्त देवता सम्मिलित हैं अधिदेव कहलाता है तथा प्रतियक देहदारी के एरदय में पर्मात्मा स्वरूप इस्थित मैं परमेश्वर या या यगिका स्वामी कहलाता हूं और जीवन के अंत में जो केवल मेरा स्मरन करते हुए शरीर का त्याग करता है वह तुरंत मेरे स्वभाव को प्राप करता है इसमें रंच मात्र भी संदेह नहीं है एकुंति पुत्र शरीर त्याग ते समय मनुष्य जिस जिस भाव का स्मरन करता है वह उस उस भाव को निश्चित रूप से प्राप्त होता है अतेव है अरजुन तुम्हें सदेव क्रश्ण रूप में मेरा चिंतन करना चाहिए और साथ ही जुद करने के करतव्य को भी पूरा करना चाहिए अपने कर्मों को मुझे समर्पित करके तथा अपने मन एवं बुद्धि को मुझे में स्थिर करके तुम निश्चित रूप से मुझे प्राप्त कर सकोगे हे पार्थ जो व्यक्ति मेरा समर्ण करने में अपना मन निरंतर लगाए रखकर और अविचलित भाव से भगवान के रूप में मेरा ध्यान करता है वह मुझको अवश्य ही प्राप्त होता है मनुश्य को चाहिए कि परम पुरुष का ध्यान सर्वग्य पुरातन नियन्ता लगुतम से भी लगुतर प्रत्येक के पालन करता समस्त भातिक बुद्धी से परे अचिंत्य तथा नित्य पुरुष के रूप में करे वे सूर्य की भाति तेजवान हैं और इस भातिक प्रक्रति से परे दिव्य रूप हैं मृत्यु के समय जो व्यक्ति अपने प्राण को भाहों के मध इस्तिर कर लेता है और योग शक्ति के द्वारा अब विचलित मन से पूर्ण भक्ति के साथ परमेश्वर के स्मरण में अपने को लगाता है वह निश्चित रूप से भगवान को प्राप्त होता है जो वेदों के याता है जो ओंकार का उच्चारण करते हैं और जो सन्यास आश्रम के बड़े-बड़े मुनी हैं वे भ्रम में प्रवेश करते हैं ऐसी सिद्धी की इच्चा करने वाले प्रमचरी वरत का अभ्यास करते हैं अब मैं तुम्हें वह विधी बताऊंगा जिससे कोई भी व्यक्ति मुक्तिलाब प्राप्त कर सकता है समस्त एंद्री क्रियाओं से विरक्ति को योग की स्थि या योग धारना कहा जाता है एंद्रियों के समस्त द्वारों को बंद करके तथा मन को हरदय में और प्राण वायू को सिर पर केंद्रित करके मनुष अपने को योग में इस्थापित करता है इस योगा भ्यास में इस्तित होकर तथा अक्षरों के परमसयोग यानि ओंकार का उच्चारण करते हुए यदि कोई भगवान का चिंतन करता है और अपने शरीर का त्याग करता है तो वह निश्चित रूप से आध्यात्मिक लोकों को जाता है है अरजुन जो अनन्नी भाव से निरंतर मेरा स्वरन करता है उसके लिए मैं सुलब हूँ क्योंकि वह मेरी भक्ति में प्रवरत रहता है मुझे प्राप्त करके मापुरुष जो भक्ति होगी हैं कभी भी दुखों से पूर्ण इस अनित्य जगत में नहीं लोड़ते क्योंकि उन्हें परमसिद्धी प्राप्त हो चुकी होती है इस जगत में सर्वोच लोग से लेकर निम्नतम सारे लोग दुखों के घर हैं जहां जर्म तथा मरण का चक्कर लगा रहता है किन्तु है कुंतिपुत्र जो मेरे ध्राम को प्राप्त कर लेता है वह फिर कभी जर्म नहीं लेता मानवी गणना के अनुसार एक हजार युग मिलकर भ्रह्मा का दिन बनता है और इतनी बड़ी भ्रह्मा की रात्री भी होती है ब्रह्मा के दिन के शुबारंब में सारे जीव अव्यक्त अवस्ता से व्यक्त होते हैं और फिर जब रात्री आती है तो वे पुना अव्यक्त में विलीन हो जाते हैं जब जब भ्रह्मा का दिन आता है तो सारे जीव प्रकट होते हैं और भ्रह्मा की रात्री होते ही वे असहाइवत विलीन हो जाते हैं इसके अत्रिक्त एक अन्य अव्य प्रक्रती है जो साश्वत है और इस अव्यक्त तथा अव्यक्त पदार्थ से परे है यह त्रेश्ट और कभी ना नाश होने वाली हैं जब इस संसार का सब कुछ ले हो जाता है तब भी उसका नाश नहीं होता जिसे वेदान्ती अप्रकट और अविनाशी बताते हैं जो परम गंतव्य है जिसे प्राप्त कर लेने पर कोई वापस नहीं आता वही मेरा परमधाम है भगवान जो सबसे महान है अनन्य भक्ती द्वारा ही प्राप्त किये जा सकते हैं यद पिवे अपने धाम में विराजमान हैं तो भी वे सर्वव्यापी हैं और उनमें सब कुछ इस्थित है हे भरस्रेष्ट अब मैं उन विभिन कालों को बताऊंगा जिन में इस संसार से प्रियान करने के बाद योगी पुना आता है अत्वा नहीं आता है जो परभ्रम के याता है वे अगनिदेव के प्रभाव में प्रकाश में दिन के सुबुच्छण में शुक्ल पक्ष में या जब सूर्य उत्वरायन में रहता है उन छह मासों में इस संसार से शरीर त्याग करने पर उस परभ्रम को प्राप्त करते हैं यह जो जो योगी धुएं रात्री त्रश्ण पक्ष में या सूरी के दक्षणायन रहने के छह महिनों में दिवंगत होता है वह चंद्र लोग को जाता है जिन तो वहां से कुना तत्वी पर चला आता है वैदिक मतानुसार इस संसार से प्रियान करने के दो मार्ग हैं एक प्रिकाश का तता दूसरा अंदिकार का जब मनुश्य प्रिकाश के मार्ग से जाता है तो वह वापस नहीं आता किन्तु अंदिकार के मार्ग से जाने वाला पुना लोट कर आता है हे अर्जुन यद्पी भक्तिगन इन दोनों मार्गों को जानते हैं किन्तु वे मोह ग्रस नहीं होते अता तुम भक्ति में सदैव इस्तिर रहो जो वेक्ति भक्ति मार्ग स्विकार करता है वह विदाध्यन तपस्या दान दार्शनिक तथा सकाम कर्म करने से प्राप्त होने वाले फनों से वंचित नहीं होता वह मात्र भक्ति संपन करके इन समस्त फ़लों की प्राप्ति करता है और अंत में परम नित्य जहाम को प्राप्त होता है इतिश्री भगवत गीता आठवे अध्याय की समाप्ति